दोस्तों ये है Choliv Drops. आज के वीडियो में हम जानेंगे Choliv Drops के बारे में पूरी जानकारी। दोस्तों Choliv Drops बच्चों को दी जाने वाली दवा है जो काफ़ी ज़्यादा डॉक्टर सजेस्ट करते हैं। तो आइए जानते हैं डॉक्टर Choliv Drops कब और क्यों सजेस्ट करते हैं, Choliv Drops में इंग्रेडिएंट्स क्या है, सारे इंग्रेडिएंट्स के फ़ायदे क्या क्या है, Choliv Drops बच्चे के लिए कितना असरदार है, ये कितना सेफ है और छोटे बच्चों को अगर Choliv Drops दिया जाए तो इसका क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहें। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Choliv Drops बच्चों को बिना डॉक्टर की सलाह के बिल्कुल भी ना दें। मैं इस वीडियो में आपको सिर्फ जानकारी दे रहा हूं। आपको अपने बच्चे को कोई भी ड्रॉप या कोई भी दवा देने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मेरा उद्देश्य आपको सिर्फ जानकारी देने का है। कोई भी दवा अपने बच्चे को देने से पहले डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। So hi guys, welcome back to my channel. This is Aamir and you watching health care and medicines. दोस्तों Choliv Drops के बारे में जानने के लिए आइए सबसे पहले जानते हैं Choliv Drops में मौजूद इंग्रेडिएंट्स के बारे में। दोस्तों Choliv Drops में दो तरह की इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है। जैसा कि इसके पैक में लिखा है, इसमें Cyproheptadine और Tricholine Citrate का इस्तेमाल किया गया है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं Cyproheptadine के बारे में। दोस्तों Cyproheptadine जो एक एंटीहिस्टामाइन मेडिसिन है, ये एंटीहिस्टामाइन कैटेगरी का मेडिसिन है जो बच्चों को एलर्जी सिम्टम्स जैसे बहती नाक, आंखों में पानी आना, बार बार छींक आना, खुजली वाली आंखें या कई सारे एलर्जिक रिएक्शन होने पर या शरीर में खुजली होने पर, शरीर में पित्ती जैसा प्रॉब्लम होने पर इसे डॉक्टर सजेस्ट करते हैं। दोस्तों Cyproheptadine कई सारे डॉक्टर्स सिर्फ एलर्जिक रिएक्शन होने पर ही इसे सजेस्ट करते हैं। कई सारे लोगों को एलर्जी सिम्टम्स होती है, कहीं धूल से एलर्जी होना या किसी खाने से एलर्जी होना या कहीं जाने से काफ़ी ज़्यादा एलर्जी वाली प्रॉब्लम होती है, तो ऐसे में डॉक्टर कई सारे लोगों को या बच्चों को Cyproheptadine वाली दवा सजेस्ट करते हैं। अलग-अलग उम्र के लिए ये अलग-अलग फॉर्म में अवेलेबल है। किसी को ड्रॉप दिया जाता है तो किसी को टैबलेट या सिरप दिया जाता है। और ख़ास करके छोटे बच्चों को या जो एक साल से छोटे हैं उन्हें अक्सर ड्रॉप सजेस्ट करते हैं डॉक्टर, ताकि बूंद बूंद करके पिलाया जा सके।
दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं Choliv Drops में मौजूद दूसरा इंग्रेडिएंट Tricholine Citrate के बारे में। दोस्तों Tricholine Citrate के बारे में जानें तो Tricholine Citrate लीवर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये लीवर के कोशिकाओं में लिपोट्रोपिक एक्शन को बढ़ावा देता है। ये लीवर में मौजूद फैट को और कोलेस्ट्रॉल को कम करने में मदद करता है और फैटी लीवर जैसी बीमारी से बचाता है। दोस्तों Tricholine citrate bile acid agent कहलाता है। अगर आसान भाषा में कहें तो Tricholine Citrate लीवर को प्रोटेक्ट करता है। ये लीवर को सुरक्षा प्रदान करता है, जिसकी वजह से लीवर में पैदा होने वाले हानिकारक वसा या हानिकारक फैट से लीवर को साफ रखता है। Tricholine Citrate लीवर के लिए एक टॉनिक की तरह काम करता है और कई सारे डॉक्टर इसे अलग-अलग दवाइयों के साथ सजेस्ट करते हैं। दोस्तों अगर Choliv Drops के बारे में जानें तो डॉक्टर Choliv Drops कई सारे बच्चों को भूख बढ़ाने के लिए भी सजेस्ट करते हैं। भूख बढ़ाने के लिए इसलिए डॉक्टर सजेस्ट करते हैं क्योंकि इसमें मौजूद Tricholine Citrate बच्चे की भूख बढ़ाने में भी मदद करता है और Cyproheptadine जो बच्चों को एलर्जी से भी बचाता है और दूसरे कई सारी दवाइयों के एलर्जिक रिएक्शन होने से भी बचाता है, जिसकी वजह से ये एक सेफ दवा भी माना जाता है। लेकिन Tricholine Citrate और Cyproheptadine मिलकर बच्चे की भूख बढ़ाने में भी काफ़ी असरदार है। लेकिन अगर आपको अपने बच्चे का भूख बढ़ाना है तो आप बिल्कुल भी ये दवा अपने बच्चे को बिना डॉक्टर की सलाह के ना दें, क्योंकि छोटे बच्चे को कोई भी दवा देने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों Choliv Drops डॉक्टर कई सारे हेल्थ कंडीशंस में सजेस्ट करते हैं, जैसे बच्चे की कमज़ोर पाचन शक्ति होने पर भी डॉक्टर Choliv Drops सजेस्ट करते हैं। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया, भूख ना लगना या भूख बढ़ाने के लिए इसे दिया जा सकता है, या फिर मौसमी एलर्जी होना, सीजनल एलर्जी होने पर, इसके अलावा पित्ती होना, फोड़े होना, छाले होना या घाव होने पर भी डॉक्टर कभी-कभी Choliv Drops सजेस्ट करते हैं। दोस्तों Choliv Drops के बारे में जानें तो Choliv Drops में जो इंग्रेडिएंट है वो बड़ों के लिए रूमेटॉइड आर्थराइटिस या अल्सर पेन जैसी समस्या में भी दिया जाता है। दोस्तों Choliv Drops कभी-कभी साइनस प्रॉब्लम होने पर या नाक बहने पर या सर्दी हो जाने पर भी डॉक्टर सजेस्ट करते हैं। दोस्तों इसके अलावा डॉक्टर बहुत सारे हेल्थ कंडीशंस में बच्चे को Choliv Drops सजेस्ट करते हैं। दोस्तों अब आइए जानते हैं Choliv Drops लेने पर या बच्चे को Choliv Drops देने पर इसका क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है। दोस्तों वैसे तो Choliv Drops के अलग-अलग साइड इफ़ेक्ट अलग-अलग बच्चे को हो सकता है, जैसे Choliv Drops देने पर बच्चे को चिड़चिड़ापन महसूस होना, नींद का ज़्यादा आना, बच्चे को चक्कर जैसा लगना, उलझन लगना, बच्चे को थका थका सा महसूस होने जैसी समस्या होना जैसी साइड इफ़ेक्ट हो सकती है बच्चे को। दोस्तों जो भी मैंने आपको साइड इफ़ेक्ट बताया है, इसके अलावा अगर कोई आपको अलग तरह का साइड इफ़ेक्ट दिखे अपने बच्चे में तो तुरंत Choliv Drops का इस्तेमाल बंद कर दें और अपने बच्चे को लेकर डॉक्टर के पास जाएं। तो दोस्तों ये तो था Choliv Drops के बारे में जानकारी। अगर आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।